आपके अपने पसंदीदा प्रोग्राम rubaru में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त मारूफ रजा। इस वक्त हम बैठे हैं उत्तराखंड यानी देवभूमि में और मेरे साथ मौजूद हैं chandan ram das जी, जो कि परिवहन और समाज कल्याण मंत्री हैं।
नमस्कार, धन्यवाद।
आपका स्वागत है। आप जब से चुनावी राजनीति में आए अब तक हारे नहीं हैं। स्वास्थ्य खराब रहा, काम करते रहे, लेकिन हमारे ही चैनल पे तीन साल पहले आपने बात की थी, दावा किया था कि इस मंत्रालय का उद्धार होगा और ये तरक्की करेगा और उत्तराखंड के विकास में इसका बड़ा सहयोग और योगदान होगा। क्या उन तीन सालों के गैप में परिवहन मंत्रालय उस दिशा को, उस दशा को पहुंच पाया?
मैं अपने केंद्रीय नेतृत्व और माननीय मुख्यमंत्री जी का हृदय से आभार करता हूं कि चौथी बार लगातार जीतने के बाद मुझे समाज कल्याण विभाग, परिवहन विभाग और एमएसएमई और खादी ग्राम उद्योग जैसा महत्वपूर्ण सेक्टर दिया।
जी। हम्म। जी। हम्म, हम्म, जी। जी।
क्योंकि समाज कल्याण विभाग एक बहुत बड़ा विभाग है।
जी, जी।
समाज कल्याण विभाग में तीन आयोग हैं, तीन बोर्ड हैं, तीन निगम हैं, आईटीआई हैं, आश्रम पद्धति विद्यालय हैं, एकल विद्यालय हैं, छात्रवृत्ति है, पेंशन, वृद्धावस्था, विधवा, दिव्यांग, निराश्रित, बौना पेंशन, किसान पेंशन,
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। पूरा समाज आ गया। वो समाज का कल्याण नहीं होगा तो सियासत का भी कल्याण नहीं होगा, सरकार का भी नहीं होगा।
मतलब समाज कल्याण के साथ समाज का कोई वर्ग ऐसा नहीं है जो जुड़ा नहीं है।
जी। जी।
और ये सब कल्याणकारी योजनाएं हैं।
हम्म।
और मैंने प्रयास किया है कि इस बार मैं कुछ नई योजना लाया।
जी। जी।
अटल जी के नाम से मैं अटल आवास योजना लाया हूँ।
जी।
जिन बच्चों के माँ बाप नहीं हैं, जो कोरोना पीरियड में उन जो जिनका निधन हो गया, उन बच्चों की शादी करने की जिम्मेदारी हमने उठाई है।
हम्म। जी। हम्म। क्या बात है। हम्म।
और इस बार माननीय मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की थी, हमारी सरकार आएगी तो हम पति को भी और पत्नी को भी पेंशन देंगे।
हम्म। हम्म।
मैंने शासनादेश किया और आपको बताना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, अभी मेरे पास अस्सी हजार लोगों की पात्रता बढ़ी है,
हम्म। जी। अच्छा।
जो अपने प्रदेश का एक बहुत बड़ा आंकड़ा है कि हमने अस्सी हजार पति और पत्नी नए लोगों को पेंशन प्रोवाइड की है।
हम्म। जी, जी। हम्म। जी, बहुत बड़ा काम हो गया।
हम वित्त निगम में दस हज़ार रुपये मार्जिन मनी मिलता था और पचास हज़ार का लोन।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा इसको रिवाइज करो, मैं ढाई लाख का लोन दे रहा हूँ अब और पचास हज़ार रुपये सब्सिडी।
जी। हम्म। अच्छा।
छोटे छोटे दुकानदार, फड़ वाले, घोड़ी वाले, ऐसे लोगों को मदद करने का काम भी मैं अपने विभाग के द्वारा कर रहा हूँ।
हम्म। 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 समाज कल्याण मंत्रालय का। जी। परिवहन की बात हुई, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के परिवहन विभागों के बीच में कई मामलों का निपटारा हुआ, ऐसे में उत्तराखंड की झोली में क्या आया?
देखिए, परिवहन विभाग में बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आया है।
जी।
ये श्रेय अपने माननीय मुख्यमंत्री जी धामी जी और उसमें विशेष सहयोग उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी का हुआ है।
हम्म। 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 जी।
मार्च में हमको 104 करोड़ रुपए मिला और दो महीने पहले 100 करोड़ रुपए हमको उत्तर प्रदेश से मिला।
अच्छा। हम्म। हम्म।
मैं आपके चैनल के माध्यम से प्रदेश की जनता को बताना चाहता हूं कि उत्तराखंड परिवहन निगम साढ़े तीन सौ करोड़ के घाटे में था।
हम्म। हम्म।
तो चूंकि दो ढाई सौ करोड़ हमारे पास आया और सौ करोड़ रुपए मैंने साल भर में हमारे ड्राइवरों ने, कंडक्टरों ने, हमारे यूनियन के लोगों ने सहयोग करके हमने कमाया।
हम्म। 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 हम्म।
और जो आज की फिगर है, हम साढ़े तीन सौ करोड़ के घाटे से उबर कर आज हम साढ़े नौ करोड़ के लाभ में हैं।
हम्म। जी। देहरादून आईएसबीटी की बात कर लें तो वो कब दिन आएगा जब आ, सरकार जो है उसका पूरा का पूरा जो खर्चा है वो अपनी तरफ से वहन कर पाएगी और अपनी तौर से उसको संचालित कर पाएगी?
आईएसबीटी का जो भवन है
जी।
वो एमडीडीए का है और जो कंपनी वहाँ उसकी देखरेख कर रही है वो भी आईएस उसी की है, एमडीडीए की।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
मगर हम उससे संतुष्ट नहीं हैं उस कंपनी से।
अच्छा। हम्म।
कई बार माननीय मुख्यमंत्री जी गए, कई बार मैं भी गया, अधिकारियों को भेजा, क्योंकि उनका जून तक
हम्म। हम्म। हम्म।
का पीरियड है और जून तक वो हमारी सारी शर्तों को अगर ठीक नहीं करेंगे तो हम उनको बदलने में भी विचार करेंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा, यानी कड़े फैसले लेने के लिए अब सरकार तैयार है।
बिल्कुल कड़े फैसले लेंगे, क्योंकि आईएसबीटी देहरादून एक क्रीम सिटी है हमारी और हमारी लाइफ लाइन है।
हम्म। जी जी जी। हम्म।
यदि हम आईएसबीटी की स्थिति को ठीक नहीं कर पाएंगे तो प्रदेश की छवि जो है नहीं जा पाएगी।
हम्म, तो पूरी संचार व्यवस्था चरमराएगी। जी। हम्म।
इसको अंतिम चेतावनी दे दी है और आवश्यकता पड़ेगी रोडवेज खुद उसको अडॉप्ट कर लेगी।
हम्म। हम्म। जी। चार धाम की यात्रा को लेकर के, क्योंकि बीच बीजेपी ने और आप के खास करके सरकार ने बहुत वाहवाही लूटी, अब इस दिशा में क्या और तरक्की हो रही है? चार धाम की यात्रा में श्रद्धालुओं को और क्या आप सहूलतें दे रहे हैं, किस तरीके की चीज़ें हुई हैं टेक्निक में, ट्रांसपोर्टेशन में, बाकी चीज़ों में?
पिछले बार कोरोना के बाद ऐतिहासिक यात्रा हुई,
जी।
बहुत सी कमियां भी आई।
हम्म।
आज मैंने चारधाम यात्रा की बैठक भी ली है और कल माननीय मुख्यमंत्री जी भी चारधाम यात्रा की बैठक ले रहे हैं।
हम्म।
इस बार हम ग्रीन कार्ड सिस्टम को और ट्रिप कार्ड सिस्टम को शत प्रतिशत कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
हम इस बार लगभग बीस हज़ार ग्रीन कार्ड बना रहे हैं
अच्छा।
और लगभग नब्बे हज़ार हम ट्रिप कार्ड बना रहे हैं।
हम्म।
पिछले बार गाड़ियों की कमी हो गई थी,
हम्म।
तो हम साढ़े तीन सौ गाड़ियां इस बार प्लस में रखेंगे।
पहाड़ों के लिए क्या करने जा रहे हैं? पहाड़ों में भी क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, आना चाहते हैं, चारधाम की यात्रा करना चाहते हैं, लेकिन उस तरीके के सुगम ना तो रोडों की भी व्यवस्था है पहाड़ों में और ना ही उस तरीके का ट्रांसपोर्टेशन है। उनको किस तरीके की आप सहूलियतें देने जा रहे हैं?
इस बार मैंने कुमाऊं से पचास गाड़ियों की व्यवस्था की थी, जो सिर्फ केमो के हम कुमाऊं से चारधाम में ला रहे थे, और इस बार आवश्यकता पड़ेगी हम सौ के सौ भी करेंगे और भी गाड़ियों को हम प्रोवाइड करेंगे।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
हम फिटनेस सेंटर चला रहे हैं,
अच्छा।
पहले दो का था, और भारत सरकार ने हर जिले में फिटनेस सेंटर चलाने पर किया है, तो हम गाड़ियों को दुरुस्त रखेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
और हमारी पहली प्रायोरिटी है जान माल की सुरक्षा,
हम्म। जी, जी, जी।
दुर्घटनाओं को रोकना,
हम्म, हम्म।
और इसके लिए दुर्घटना, जो दुर्घटनाग्रस्त क्षेत्र हैं वहाँ क्रैश बैरियर लगाना, ब्लैक स्पॉटों का चिन्हीकरण करना, और जितनी हमारी कार्यदायी संस्थाएं हैं, चाहे वो पीडब्ल्यूडी हो, एनएच हो, ग्रिफ हो, इनके साथ कल समन्वय बैठक करके रोडों की स्थिति को सुधारना।
हम्म। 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 देखिए, जिस तरीके से अ, अ, काम हो रहा है, ये प्रदेश देवभूमि जितना टूरिज्म के लिए जाना जाता है उतना कहीं ज़्यादा यूँ कहूँ कि रिलीजियस टूरिज्म के लिए जाना जाता है। इन दोनों ही चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सरकारें किस तरीके के कदम उठा रही हैं कि प्रदेश के बाहर के और देश के बाहर के जो यहाँ पर पर्यटक आते हैं दोनों तरीके के, उनको आकर्षण मिले?
इसीलिए इस बार जो ट्रिप कार्ड बन रहे हैं वो हमारे और पर्यटन विभाग के समन्वय से बन रहे हैं।
जी। अच्छा।
क्योंकि चारधाम यात्रा से बहुत से विभाग जुड़े हैं, परिवहन जुड़ा है, पर्यटन जुड़ा है, स्वास्थ्य जुड़ा है।
हम्म। हम्म। जी, जी।
और हम तो इस बार चारधाम यात्रा में जो अपनी गाड़ियां लगा रहे हैं, अपनी स्टेशन खोल रहे हैं, ड्राइवरों को विशेष प्रशिक्षण दे रहे हैं, ड्राइवरों के रहने खाने उनके बिस्तर तक की व्यवस्था कर रहे हैं, ताकि एक ड्राइवर जब अब चार धाम पर आए तो उसको पर्याप्त रेस्ट मिले,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म, ठीक है, ठीक है।
क्योंकि उसको स्टेशन में जगह नहीं मिलती है, तो वो असहज रहता है।
जी जी। हम्म। हम्म,
अगर ड्राइवर कंडक्टर मानसिक रूप से तैयार न हो तो हमारी यात्रा उतनी सफल नहीं होगी।
हम्म। बिल्कुल जाहिर सी बात है। हम्म।
तो हम ये पूरा प्रयास कर रहे हैं इस बार कि हम चार धाम यात्रा को विस्तृत, ऐतिहासिक, निष्कंटक ये बनाने का हम प्रयास कर रहे हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। चलिए, बहुत अच्छी बात है।
और हम नई गाड़ियां भी खरीद रहे हैं।
क्या बात है। हम समाज कल्याण की बात कर लें, क्योंकि समाज कल्याण एक ऐसा डिपार्टमेंट रहा है जो हमेशा विवादों में रहा है। भ्रष्टाचार लगातार उस पर अपना कुठाराघात करता रहा है। आपके आने के बाद क्या भ्रष्टाचार के वो दरवाजे बंद हो पाए, अंकुश लगा पाए आप?
देखिए, जो पिछली बार समाज कल्याण में एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति रही, वो छात्रवृत्ति घोटाला रहा।
जी जी।
और छात्रवृत्ति घोटाले से हमारे विभाग की छवि भी खराब हुई।
हम्म।
बहुत से अच्छे अधिकारी भी जेलों में गए, आज भी इंक्वायरी चल रही है उनकी।
हम्म। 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 हम्म।
मगर हमने वसूली भी करी, कड़ा निर्णय भी लिया और अभी भी गतिमान चल रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
मगर इस बीच मैंने अपने समाज कल्याण की छवि सुधारने का ईमानदारी और निष्ठा से काम किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
समाज कल्याण की सभी योजनाएं आज मेरी संचालित हैं।
हम्म। हम्म।
समय पर हम पेंशन दे रहे हैं, समय पर हम छात्रवृत्ति का भुगतान कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जितनी भी हमारी भारत सरकार की योजनाएं हैं उनको हमने लागू करने का काम किया है।
जी। हम्म।
और मैं समझता हूं कि इस समय समाज कल्याण विभाग की छवि में सुधार आया है।
चंदन जी, क्या कहेंगे, समाज कल्याण विभाग जो है प्रदेश के अंतिम व्यक्ति तक समाज की वो कल्याणकारी योजनाओं को पहुंचा पा रहा है और उन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ क्या उस अंतिम व्यक्ति तक मिल पा रहा है?
बिल्कुल, इस समय वन क्लिक में सारे पेंशनों का भुगतान, वन क्लिक में सारे छात्रवृत्ति का भुगतान, और चाहे वो प्राइमरी स्कॉलरशिप हो, चाहे हमारा पोस्ट मैट्रिक हो, चाहे हायर वाला हो, सब हमने ऑनलाइन कर दिया।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए पारदर्शी ढंग से हमारे बच्चों को समय पर वजीफा मिले, उनको मदद हो, ये सुनिश्चित कर दिया गया।
हम्म। जी। हम्म। चलिए, बहुत अच्छी बात है। वक्त है मेरे लिए एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद फिर लौटूंगा और चंदन रामदास जी मेरे बहुत सारे सवाल हैं, मदरसों को लेके क्या कर रहे हैं, समाज के दूसरे तबकों के लिए वो क्या कर रहे हैं और 2024 में क्या कहने जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, उन पर भी विस्तार से बातचीत करूंगा। लेते एक ब्रेक, ब्रेक के बाद फिर लौटता हूँ।
गोंद स्याह जोड़ों के दर्द का प्राकृतिक इलाज। गोंद मोरिंगा चमकती त्वचा और सुंदर घने बालों का राज।
वेलकम बैक, आप देख रहे हैं rubaru और मेरे साथ मौजूद है chandan ram das जी, जो कि परिवहन और समाज कल्याण मंत्री हैं और बड़ी खूबी से मेरे तमाम सवालों का जवाब दे रहे हैं। जी, क्या कहेंगे, मदरसों को लेकर के एक हाईटेक करने की आपने एक शुरुआत की है, कितना रिस्पांस मिल रहा है, कैसा रिस्पांस मिल रहा है और क्या वो सुधार, वो समाज जो अक़लियती तबका है माइनॉरिटी का, वो उसको एक्सेप्ट कर रहा है?
मेरा मानना है और सरकार का भी मानना है
जी
कि भारत के संविधान में शिक्षा का अधिकार दिया
जी जी
और अल्पसंख्यकों के बच्चों को भी अच्छी शिक्षा मिले, गुणवत्तापूर्वक शिक्षा मिले, वो शिक्षा विभाग से मान्यता लें, हमारे मानक पूरे करें,
जी जी हम्म। हम्म। हम्म।
तो सरकार जो मदद करेगी वो तो कर रही है।
हम्म हम्म हम्म
और मैं चाहता हूं कि कुछ मॉडल मदरसे बने जो घर पर चल रहे हैं, जो दुकान चल रही, राजनीति कर रहे हैं, ये नहीं करके सरकार के एक छतरी में आए।
हम्म मॉडर्न, हम्म। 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 हम्म।
419 मदरसे चल रहे हैं यहाँ और एक सौ बयानवे मदरसों को सरकारी मदद मिल रही।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो मेरा पहला फोकस है कि हम उन मदरसों को मजबूत बनाएं, अच्छी शिक्षा दें बच्चों को, और जिन्होंने शिक्षा विभाग से मान्यता नहीं ली है वो शिक्षा विभाग से मान्यता लें।
हम्म। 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 तो यूं कहें कि सबका साथ सबका विकास का जो स्लोगन है या यथार्थ रूप में देखा जा रहा है,
अधिकार है उनका।
जी। हम्म।
और कक्षा पाँच तक मदरसा मान्यता प्राप्त है, मगर उसकी मान्यता सरकारी में नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
छः में उन बच्चों को एडमिशन नहीं मिल रहा, तो बच्चे की तो ज़िंदगी बर्बाद हो गई।
हम्म। जी जी।
आठ तक उसका मदरसे का कहीं से आ, मान्यता है और उन नौ में बच्चे का एडमिशन नहीं मिल रहा।
हम्म। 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 जी।
तो हम नहीं चाहते हैं कि अल्पसंख्यकों का भी जो अधिकार है उनको मिले।
हम्म। हम्म।
अगर हमारे अधीन आते हैं, हम फर्नीचर देंगे, कंप्यूटर देंगे, बिल्डिंग देंगे, प्रोवाइड कराएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरा उद्देश्य मदरसों का विस्तार करना, अच्छे मदरसे बनाना, और जो मदरसे नुकसान कर रहे हैं,
जी। हम्म। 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 कैसा नुकसान कर रहे हैं?
कई कई राजनीतिक रूप से
हम्म। हम्म। जी। मोटिवेटेड है, हाँ।
मोटिवेटेड हैं, तो आवश्यकता पड़ेगी तो ऐसे मदरसों को बंद करने पे भी हम चूकने वाला नहीं है। मैंने एक कमेटी बना रखी है, डीएम भी जांच कर रहे हैं, कमेटी की रिपोर्ट आ जाएगी तो उसके बाद हम फिर निर्णय लेंगे इसको।
अतिक्रमण की जी जी। हम्म। हम्म। जी। जी। हल्द्वानी में अतिक्रमण के नाम पे लेकर के खास करके माइनॉरिटी का एक जो तबका है वो उस पर तलवार लटकती रही।
हाई कोर्ट कुछ कहता रहा, लेकिन बात सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची और सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया। समाज कल्याण मंत्रालय का अपना वहां क्या रोल था?
अब ये मामला अभी न्यायालय में है, माननीय सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय में चल रहा है, इसलिए अभी विभाग का उसमें कुछ नहीं है।
जी। हम्म। हम्म।
और यदि समाज के तबकों के लिए कुछ करने की आवश्यकता पड़ेगी तो हम भी विभाग की ओर से अपनी मदद करें।
जी, जोशीमठ हमारे सामने था, जोशीमठ धंसता गया और ख़त्म हो गया, तमाम एनटीपीसी के जो प्रोजेक्ट्स है वो बंद हो गए। सरकार, धामी सरकार दोबारा, ये इतिहास में पहली बार हुआ है उत्तराखंड के कि कोई मुख्यमंत्री लगातार दूसरी बार बना और इतना यंग मुख्यमंत्री बना। लेकिन बार बार ये आरोप लगते रहे कि सरकारों को पता था, समितियां बनी थी, और लेकिन उसके बावजूद भी वो सब रोका नहीं गया। नतीजा ये हुआ कि जोशीमठ की आज ये हालत हो गई।
इस बार बारिश भी बहुत हुई,
जी।
निर्माण कार्य भी हो रहे हैं और जोशीमठ का जो जनसंख्या का दबाव है
हम्म। हम्म।
वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया,
हम्म। जी।
जिस कारण ज़मीन बैठ रही, कई जगह टनल बन रहे हैं।
हम्म। जी।
मगर माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसको बहुत ही संवेदनशील ढंग से लिया, वैज्ञानिकों को भेजा, इंस्पेक्टर भेजे,
हम्म। हम्म।
और अब हमने उनको विस्थापन और अच्छा मुआवजा देने का पिछली कैबिनेट में प्रस्ताव आया है।
हम्म। हम्म।
और हम चाहते हैं कि जो लोग स्वेच्छा से वहाँ शिफ्ट होना चाहें उनको हम जगह भी देंगे।
हम्म। हम्म।
जो कहते हैं कि हमको मकान बना के दो, हम मकान भी बनाएंगे।
हम्म।
अच्छा हम पैकेज भी दे रहे हैं।
हम्म।
सरकार जो कर सकती थी, माननीय मुख्यमंत्री जो कर सकते थे, उन्होंने कोर कसर नहीं छोड़ा, क्योंकि फाइव जोन में है और इस बार भूकंप का दबाव इतना है
हम्म। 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 हम्म।
कि बहुत नुकसान हो रहा। आज तो कर्णप्रयाग में भी कई मकानों में दरारें हैं, तो हमारे पहाड़ का ये दुर्भाग्य है।
जी। हम्म। हम्म।
और आने वाले समय में जो भी हमको प्लानिंग करनी पड़ेगी वो दीर्घकालीन करनी पड़ेगी।
जी। हम्म। लेकिन वो जो पहले समितियों ने सिफारिशें की थी, बड़ी रिसर्च की थी कि भाई यहाँ पर कोई भी इस तरीके का कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए, तो शायद हमने उनको दरकिनार किया और विकास के लिए हम आगे बढ़ गए।
उसमें शिथिलता तो आई है, लोगों ने अतिक्रमण कर लिए, हम चुप बैठे रहे, कोई हाई कोर्ट चला गया, कोई यहाँ चला गया, तो उससे क्या हुआ कि बढ़ते रहा कंस्ट्रक्शन, यानी जिसको कहते हैं अनियोजित विकास।
हाँ। हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
और जब तक, जबकि वहाँ प्राधिकरण है, सब कुछ है, मगर हमको यदि अपने छोटे छोटे शहरों को बसाना है, सुरक्षित रखना है, तो नियोजित विकास की आवश्यकता है और इसको प्लानिंग बनानी पड़ेगी।
जी। हम्म। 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 जी। जी। हम स्मार्ट सिटी की दरकार के लिए अक्सर कोशिश करते रहें और लगातार ये कहते रहें कि देहरादून जो है वो स्मार्ट सिटी बनेगा। क्या मैं आज आपके साथ बैठा हूँ, एक जिम्मेदार मंत्री के साथ बैठा हूँ, क्या वो दावे के साथ ये कह सकते हैं, इस बात को कह सकते हैं कि देहरादून वाकई स्मार्ट सिटी बन गया?
सपना था कि देहरादून स्मार्ट सिटी बने और भारत सरकार माननीय मोदी जी ने बहुत प्रयास भी किया है, बजट भी दिया है।
हम्म। जी। हम्म।
कार्यदायी संस्थाओं के कुछ शिथिलता के कारण आ, उतना संभव नहीं हुआ, मगर अभी जो हमारा शहरी विकास मंत्रालय है और माननीय मुख्यमंत्री जी के संयुक्त प्रयासों से इस बीच वास्तव में कुछ सुधार हुआ है, पहले से ज़्यादा कुछ हुआ है और करने की आवश्यकता है।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं समझता हूँ कि यदि देहरादून को वास्तव में ग्रीन सिटी, स्मार्ट सिटी के रूप में हम विकसित कर दें तो ये बहुत बड़ा सौभाग्य हमारे प्रदेश के लिए होगा।
हम्म। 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 जी। उत्तराखंड ने एक सपना लिया था, एक आंदोलन से उपजा ये प्रदेश, महिलाओं के आंदोलन से उपजा हुआ ये प्रदेश, लेकिन क्या लगता है कि 22 साल के इस नौजवान को वो सब कुछ मिल पाया जिसकी दरकार उत्तराखंड लगाए बैठा था?
देखिए, आज उत्तराखंड राज्य बना, हमारे कर्मचारी हैं, छात्र हैं, महिलाएं हैं।
जी। हम्म। हम्म।
मैं समझता हूं कि समाज के प्रत्येक अंग ने इसमें भागीदारी की है।
हम्म। जी। हम्म।
आज पहाड़ में कोई ऐसी ग्राम सभाएं नहीं है जो रोड से वंचित हो, कोई ऐसा घर नहीं है जो पेयजल मिशन के नल और जल से वंचित हो, कोई ऐसा घर नहीं है जो बिजली से वंचित हो।
हम्म। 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 ठीक है।
एजुकेशन के रूप में भी काम हुआ है, स्वास्थ्य के रूप में भी हमारे वहाँ काम हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सात मेडिकल कॉलेज हैं आज, एक सैटेलाइट सेंटर बन रहा, एक एम्स बन रहा,
जी। ठीक है।
मगर अभी और कुछ करने की आवश्यकता है।
जी। लेकिन जब पेपर लीक जैसे मामले यहाँ सामने आएंगे, युवा जब सड़कों पे आ जाएगा और फिर पुलिस वालों की लाठियाँ खाएगा, तो कहाँ से पहाड़ी, पहाड़ का जवानी और पहाड़ का जो पानी है वो रुक पाएगा?
ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, मगर
हम्म। हम्म।
जब हम रोजगार देंगे, देखो हमारे उत्तराखंड में क्या है, रोजगार मानते हैं सरकारी नौकरी को।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
अभी पटवारी की भर्ती हुई या जितनी भी भर्तियां हुई तो डेढ़ डेढ़ लाख लोग आवेदन कर रहे हैं।
हम्म। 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 जी।
और उनको मैनेज करना।
हम्म।
अभी मैंने माननीय मुख्यमंत्री ने निर्णय लिया, जो पटवारी भर्ती में जो बच्चे आ रहे हैं उनको हम निःशुल्क रोडवेज में सुविधा देंगे।
हम्म। ठीक है।
अब एक बार कैंसिल हुआ, दो बार कैंसिल हुआ,
हम्म।
तो इस बार सख्त नकल विरोधी कानून प्रदेश में आया
हम्म। हम्म। हम्म।
और अधिकतर नियुक्तियां इस समय लोक सेवा आयोग को दी हैं।
हम्म।
अभी सुखद समाचार यह है कि हमारा जो अधीक्षण चयन आयोग है उसने जो चौदह सौ एल टी की नियुक्तियां वो फाइनल कर दी।
हम्म। हम्म। अच्छा,
आज माननीय मुख्यमंत्री जी उनको नियुक्ति पत्र दे रहे।
2024 का चुनाव सामने है, देवभूमि में 5 सीटें हैं, क्या लगता है बीजेपी का कमल 5 पे खिलेगा, मुरझा जाएगा, और खिलेगा तो क्यों खिलेगा?
पार्टी का नेतृत्व मोदी जी के हाथ में है, जो विश्व के नंबर एक नेता।
जी। हम्म।
हमारी नीति ठीक है, हमारी नियत ठीक है, हमारी योजनाएं हैं, हमारे पास संगठन है, हमारे पास कार्यकर्ता है और हम चुनाव के लिए तैयार नहीं रहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
हम प्रत्येक चुनाव के लिए हमारा संगठन हमेशा तैयार रहता है।
हर दिन आपके लिए चुनाव होता है।
हर रात दिन जो चुनाव हो, संगठन के चुनाव संपन्न हुए हैं।
हम्म। हम्म।
अभी हमारे पास नगर निकायों के आ जाएंगे और लोकसभा के चुनाव में कोई संशय नहीं, दोबारा भारी बहुमत से मोदी जी के नेतृत्व में और प्रदेश में धामी जी के नेतृत्व में हम पांचों लोकसभा की सीटें जीते।
हम्म। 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 जिस तरह की कांग्रेस ने बिल्कुल मोर्चा खोला हुआ है, सड़कों पे है लगातार, हर रोज धरना प्रदर्शन हर किसी मुद्दे पर, और हर रोज एक नया मुद्दा भी मिल रहा है, ऐसा नहीं लगता कि वो बिल्कुल सरकार की इमेज पे एक बहुत बड़ा डेंट डाल रहे हैं?
देखिए, कांग्रेस विपक्ष में है,
जी।
अपने को खड़ा करने के लिए विपक्ष की पार्टियां करते रहती हैं, मगर कहाँ वहाँ अनुशासन है।
हम्म। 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 हम्म।
जब तक उनके सीनियर लीडरों में एकता नहीं होगी, आप उनके बयान देखते होंगे।
हम्म। हम्म।
इसलिए कांग्रेस का निजी मामला है।
हम्म।
हमने अपनी तैयारी दुरुस्त की है, हमारे पास नेतृत्व क्षमता है।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा कि हमारे पास योजनाएं हैं।
जी।
हम पिछले बार जो प्रदेश में लौट के आए हैं वो अपने भारत सरकार की योजना और प्रदेश सरकार की योजना और जो अपने धामी जी का नेतृत्व था
जी। हम्म। हम्म। जी।
उसके कारण आए।
आपने संगठन की बात की कि कांग्रेस का संगठन जो है असंगठित है, लेकिन कहीं ना कहीं सुगबुगाहट बीजेपी में भी लगती रहती है। बीजेपी में भी कई अलग अलग गुट हैं, वो कहीं ना कहीं गाहे बगाहे कुछ ना कुछ कहते ही रहते हैं। कमीशन की बात आती है तब सवाल खड़े हो जाते हैं, और भी कई चीज़ें। क्या लगता है संगठन में सब कुछ ठीक ठाक है?
कोई दिक्कत नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के संगठन में सब अनुशासित हैं, सब कार्यकर्ता हैं, बड़ा परिवार है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
कभी-कभी
हम्म।
बोल जाते होंगे, मगर कोई भी व्यक्ति, कोई भी पार्टी का कार्यकर्ता संगठन को कमजोर करने की हिम्मत नहीं कर सकता।
हम्म। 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 बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए और बड़ी सफाई से बेबाकी से मेरे तमाम सवालों का जवाब देने के लिए धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो ये थे चंदन रामदास जी, जिस तरीके से उन्होंने सवालों के जवाब दिए, कहते हैं कि प्रदेश में भी और देश में भी कमल खिलेगा। ये जनता के हाथ में, जनता जनार्दन बताती है कि कमल खिलेगा या वो हाथ के साथ चलेगी या क्या करेगी। बहरहाल ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र जो है वो असंभावनाओं को लेकर के चलता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। देखते क्या होता है 2024 में। फिलहाल इतना ही, हम मिलेंगे अगले हफ्ते एक नए मेहमान के साथ, कुछ नए मुद्दों के साथ। तब तक देखते रहिए News World India. मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और अपना रखिए ख्याल। धन्यवाद।